हेलो दोस्तों, स्वागत है PLC LEARNING POINT पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे पीएलसी के sink aur source wiring के बारे में। sink क्या होता है और source kya hota hai, पीएलसी की वायरिंग करने से पहले ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम इसको डिटेल से समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, पीएलसी के वायरिंग की यदि बात करें तो यहाँ पर एक पीएलसी का मॉडल है एफ एक्स टू एन। ये एक mitsubishi की एफ एक्स सीरीज़ का पीएलसी है, ठीक है ना। इस पीएलसी की जो वायरिंग करी जाती है, इसमें देखिए यहाँ पर लाइन और न्यूट्रल। पीएलसी को ऑपरेट होने के लिए, मतलब पीएलसी के अंदर जो भी जैसे इंडिकेशन होते हैं, ये सारे इनपुट की एलईडीज़ को ऑन होने के लिए, यहाँ पर रन या एरर की एलईडीज़ को ऑन होने के लिए, या फिर इसमें सीपीयू में जो भी हम प्रोग्रामिंग करते हैं उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने के लिए पीएलसी को भी खुद एक पावर की ज़रूरत होती है। तो वो power F X two N P L C में लाइन और न्यूट्रल मतलब 220 वोल्ट एसी दी जाती है। आगे देखिए, ये अर्थिंग का सिंबल बना हुआ है। पीएलसी की वायरिंग करने के साथ-साथ उसकी अर्थिंग प्रॉपर होना चाहिए, ये हमें इंश्योर करना चाहिए, ठीक है ना। 24 वोल्ट पॉजिटिव पीएलसी खुद अपना एक 24 वोल्ट सप्लाई जनरेट करता है। यहाँ पर देखिए कॉमन और ये है X zero, X one, X two, X three, ठीक है ना। अब ये जो कॉमन है, इस कॉमन पर हम कौन सी सप्लाई देंगे, या तो पॉजिटिव देंगे और या फिर इसको हम नेगेटिव सप्लाई देंगे। पीएलसी में हमको वायरिंग sink टाइप करना है या सोर्स टाइप करना है, वो कॉमन वाले पॉइंट के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। हमारे पास जिस तरह के सेंसर होते हैं हम उस तरह की सप्लाई पीएलसी को इनपुट पर देते हैं, लेकिन उसी के जस्ट अपोजिट हमको कॉमन पर देना होती है। इसी तरह से आउटपुट में भी कॉमन का एक पॉइंट होता है, उसके बाद आउटपुट के नंबर जैसे Y zero, Y one, Y two, Y three, Y four, dash dash dash, तो इस तरह से ये आउटपुट के पॉइंट होते हैं और इसमें एक पॉइंट होता है कॉमन का। यहाँ पर देखिए एक पीएलसी दिखाई गई है F X three G forty M, Mitsubishi का मेलसेक एक पीएलसी है। इस पीएलसी में भी आप यहाँ पर देखोगे तो एक लाइन, एक न्यूट्रल और बीच में अर्थ का पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है। फिर एक कॉमन का पॉइंट है, उसके बाद कुछ इनपुट के पॉइंट है, नीचे आप देखोगे तो आउटपुट के पॉइंट है। इसमें एक कॉमन का पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है, एक कॉमन का यहाँ पर दिया हुआ है, अगला यहाँ पर दिया हुआ है और एक कॉमन का पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है। तो ये जितने भी कॉमन पॉइंट होते हैं इनको हमें sink या सोर्स मतलब पॉजिटिव या नेगेटिव को लिंक बनाकर सारे कॉमन को एक साथ में जोड़ना होता है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं पीएलसी के sink इनपुट और पीएलसी के sink आउटपुट के बारे में। देखिए यहाँ पर एक कॉमन पॉइंट है, इस कॉमन पर इन्होंने एक नेगेटिव दिया हुआ है, ठीक है ना।
ये जो कॉमन पॉइंट है इस पर हमने एक नेगेटिव सप्लाई दी हुई है और ये एक पीएलसी का इनपुट है, इसके एड्रेसिंग हम मान लेते हैं ये एक्स जीरो है, ठीक है ना। तो इस एक्स जीरो पर देखिए यहाँ पर जैसे ही हम पुश बटन को प्रेस करेंगे तो ये वाला पॉजिटिव इनपुट पीएलसी को मिलेगा और कॉमन इसको पहले से मिला हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए ये एक पुश बटन का सिंबल दिखाया हुआ है, जैसे ही हम पुश बटन को प्रेस करते हैं पॉजिटिव सप्लाई यहाँ पर हमको एक्स जीरो पर मिलती है। कॉमन ऑलरेडी दिया हुआ होता है तो जो भी रिले बेस पीएलसी होते हैं उसमें एक रिले ऑन हो जाती है और वो रिले ऑन होने के बाद एक कमांड देती है पीएलसी के प्रोसेसर को। वहाँ से प्रोग्राम हम जिस तरह से बनाते हैं उस तरह से वो एग्जीक्यूट होता है और वो एक आउटपुट जनरेट करता है। तो जो sink इनपुट होते हैं उसमें पॉजिटिव इनपुट जब पीएलसी को मिलता है उन्हें हम sink input type PLC कहते हैं। और यहाँ पर देखिए sink output type PLC, ठीक है। तो यहाँ पर एक कॉमन में नेगेटिव दिया हुआ है, मतलब ये जो कॉमन है इसको हम एक नेगेटिव सप्लाई दे देते हैं और जो अपना आउटपुट होता है कॉन्टेक्टर या सोलेनाइड वाल्व या फिर रिले को एक पॉइंट पर हम पॉजिटिव सप्लाई देते हैं जो कि पीएलसी से कंट्रोल होके जाती है, और जो उसका दूसरा पॉइंट होता है उसको हम नेगेटिव सप्लाई देते हैं जो कि डायरेक्ट उसको मिल रही होती है। अब जैसे ही पीएलसी से आउटपुट ऑन होता है सोलेनाइड वाल्व, रिले या कॉन्टेक्टर को पॉजिटिव आउटपुट मिल जाता है, ठीक है ना। तो जो सिंकिंग आउटपुट होते हैं वो पॉजिटिव आउटपुट होते हैं और जो सिंकिंग इनपुट होते हैं वो पॉजिटिव इनपुट होते हैं। पीएलसी में जो इनपुट होते हैं वो होते हैं push button, proximity sensor, photo electric sensor या जितने भी टाइप के सेंसर होते हैं वो सारे पीएलसी के लिए इनपुट होते हैं। और पीएलसी का जो आउटपुट होता है वो होते हैं रिले, सोलेनाइड वाल्व, कॉन्टेक्टर, ये सारे पीएलसी के आउटपुट होते हैं। आगे देख लेते हैं sink और source के बारे में। देखिए यहाँ पर सोर्स इनपुट और सोर्स आउटपुट। सोर्स इनपुट वो होते हैं जो कि पीएलसी को नेगेटिव इनपुट देते हैं, ठीक है ना। अब आप इस फोटो को देखिए और एक इस फोटो को देखिए, ठीक है ना। यहाँ पर कॉमन में एक नेगेटिव वायर गया हुआ है और इनपुट में पॉजिटिव वायर गया हुआ है, लेकिन यहाँ पर जो कॉमन है उसमें पॉजिटिव वायर गया हुआ है और इनपुट में नेगेटिव वायर गया हुआ है। मतलब sink और source में सबसे बड़ा डिफरेंस यही होता है कि sink में पॉजिटिव इनपुट और पॉजिटिव आउटपुट मिलता है और source में नेगेटिव इनपुट और नेगेटिव आउटपुट मिलता है। यहाँ पर देखिए कॉमन पर हमने पॉजिटिव सप्लाई दी हुई है और जो रिले या फिर किसी कॉन्टेक्टर को सप्लाई गई है वो गई है नेगेटिव, ठीक है ना। तो ये सोर्स आउटपुट में नेगेटिव आउटपुट मिला है और जो सोर्स इनपुट है इसमें भी हमें नेगेटिव इनपुट मिला है।
आगे देख लेते हैं sink और source के बारे में। देखिए sink और source का स्विच सर्किट दिखाया गया है। इसमें देखिए जो sink वायरिंग है इसमें ये पॉजिटिव है, इस पॉजिटिव से होते हुए स्विच से होते हुए इस बल्ब को सप्लाई मिली है और नेगेटिव डायरेक्ट मिला है, ठीक है ना। तो मतलब जब ये स्विच ऑन होगा तो ये पॉजिटिव सप्लाई बल्ब को मिलेगी, मतलब इस लोड को जाएगी और ये बल्ब ऑन होगा। इसी तरह से पीएलसी में भी जब पॉजिटिव इनपुट मिलता है तब पीएलसी का इनपुट काम करता है। यहाँ पर देखिए सोर्सिंग स्विच सर्किट, ठीक है, तो ये सोर्स टाइप का इनपुट है, इसमें पॉजिटिव इनपुट डायरेक्ट इस बल्ब को मिला हुआ है और नेगेटिव जो है स्विच से होते हुए गया है, ठीक है। स्विच का मतलब कोई सेंसर मान लेते हैं या फिर कोई पुश बटन मान लेते हैं या फिर कोई नॉर्मल ऑन ऑफ स्विच है, ठीक है। तो जब ये स्विच ऑन होता है या जब ये सेंसर ऑन होता है तब इस पीएलसी को सप्लाई मिलती है। आगे देख लेते हैं sink और source के बारे में। तो जो पॉजिटिव सप्लाई और नेगेटिव सप्लाई मिलती है वो कैसे मिलती है वो हम थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। जो थ्री वायर पीएनपी सेंसर होते हैं, पीएनपी का मतलब वो एक पॉजिटिव इनपुट देते हैं। सेंसर में तीन वायर होते हैं, ब्राउन, ब्लैक और ब्लू, ठीक है। जो ब्राउन वायर होता है उस पर हम पॉजिटिव सप्लाई देते हैं, ब्लैक से हमको आउटपुट मिलता है और जो ब्लू वायर होता है उसको हम नेगेटिव देते हैं, ठीक है ना। ये एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड कलर कोडिंग है, इसी कलर कोडिंग के हिसाब से हर एक सेंसर की वायरिंग करी जाती है, वो चाहे पीएनपी सेंसर हो चाहे फिर वो npn सेंसर हो। ब्राउन वायर को हमेशा ही पॉजिटिव पर जोड़ा जाएगा, ब्लैक वायर को हमेशा आउटपुट के साथ जोड़ा जाएगा और ब्लू वायर को हमेशा नेगेटिव के साथ जोड़ा जाएगा, ठीक है ना। अब ये यहाँ पर एक पीएनपी सेंसर है, इस पीएनपी सेंसर को 24 वोल्ट डीसी इनपुट सप्लाई दी है और 0 वोल्ट डीसी आउटपुट सप्लाई दी है, मतलब ये सेंसर 24 वोल्ट डीसी पर ऑपरेट होता है। अब जैसे ही इस सेंसर के सामने कोई ऑब्जेक्ट आता है तो ये अपना एक आउटपुट जनरेट करता है और इस कॉन्टेक्टर को देता है, ठीक है। कॉन्टेक्टर को ऑन होने के लिए सिर्फ दो पॉइंट होते हैं, एक A1 और दूसरा A2। A1 पर देखिए डायरेक्ट यहाँ पर नेगेटिव दिया हुआ है और A2 को जब ये सेंसर ऑन होगा तब पॉजिटिव इनपुट मिलेगा, ठीक है ना। अब मान लीजिए इस कॉन्टेक्टर की जगह पर हम कोई पीएलसी रखते हैं और उसकी वायरिंग में एक पीएनपी सेंसर यूज़ करते हैं, तो उसके कॉमन को हमको नेगेटिव देना पड़ेगा और जैसे ही सेंसर सेंस करेगा इनपुट मतलब x0, x1 या x2 पर वो एक पॉजिटिव इनपुट देता है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर देखिए npn wiring, npn का मतलब होता है नेगेटिव वायरिंग, ये नेगेटिव सप्लाई देता है पीएलसी को या फिर कॉन्टेक्टर को। कुल मिलाकर जो ये सेंसर आउटपुट देता है वो नेगेटिव देता है, ठीक है। इसमें देखिए positive wire 24 volt DC brown wire को हमने कॉन्टेक्टर के A1 पर दिया हुआ है और जो 0 वोल्ट डीसी है वो सेंसर से होते हुए फिर कॉन्टेक्टर को मिला है, ठीक है ना। तो मतलब कुल मिलाकर इस कॉन्टेक्टर की जगह पर हम कोई पीएलसी रखते हैं और उस पीएलसी के इनपुट वायरिंग में हम npn सेंसर यूज़ करते हैं, तो npn सेंसर अपना एक नेगेटिव आउटपुट देता है।
और वो नेगेटिव इनपुट जब PLC को मिलता है तो उस समय पर PLC की वायरिंग को सोर्स इनपुट वायरिंग कहेंगे। अब आगे देखिए, four kinds of source and sink circuit, sink input, sink output, source input और सोर्स आउटपुट, ठीक है ना। जो sink इनपुट होते हैं, sink इनपुट में PNP सेंसर यूज़ करे जाते हैं और जो sink आउटपुट होते हैं, आउटपुट में हम कोई भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब जो रिले हम sink आउटपुट में यूज़ करते हैं वही रिले हम सोर्स आउटपुट में भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन इनपुट के लिए यदि हम sink इनपुट यूज़ करते हैं तो हमें PNP सेंसर ही यूज़ करना पड़ेगा और यदि हम सोर्स इनपुट यूज़ करते हैं तो हमें npn सेंसर ही यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर PLC को जब पॉजिटिव इनपुट मिलता है तो उसको हम sink इनपुट बोलते हैं और PLC से जब हम पॉजिटिव आउटपुट लेते हैं तो उसको हम sink आउटपुट बोलते हैं और जब PLC को नेगेटिव इनपुट मिलता है तो उसको हम सोर्स इनपुट बोलते हैं और PLC से जब नेगेटिव आउटपुट हमें मिलता है तो उसको हम सोर्स आउटपुट बोलते हैं, ठीक है। Sink input, sink output, source input और सोर्स आउटपुट। sink का मतलब पॉजिटिव होता है और सोर्स का मतलब नेगेटिव होता है। सो दोस्तों, ये था एक छोटा सा वीडियो PLC के sink एंड सोर्स के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम mitsubishi की PLC के बारे में ही देखने वाले हैं और यदि इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करना, मैं आपका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।